Sri Sai Pet World के नए वीडियो में दोस्तों मैं गुरदीप सिंह आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं ब्रीड American cocker spaniel, जिसका वीडियो मैंने पहले भी बनाया था। ये वीडियो जो है ये सेल के लिए नहीं है, ठीक है जी। सबसे पहली बात, ये वीडियो जो है सिर्फ इसलिए है कि जो बच्चे छोटे थे वो अब कैसे बने। सारे बच्चे सेल हो चुके हैं, बुक हो चुके हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी यूज़र्स का, आप सभी का हमारे ऊपर विश्वास बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये है जी American cocker spaniels. तो दोस्तों ये बच्चे आपको कैसे लगे हमें लाइक करके शेयर करके ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो हम Facebook और Instagram पे भी डाल रहे हैं, आप वहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि आपको ये पपीज़ कैसे लगे। ये बच्चे जो हैं हमारे पास जो डॉग है Denny, उसके बच्चे हैं, तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का American cocker spaniel है। तो American cocker spaniel हमारे पास बहुत कम होते हैं। ये इनफैक्ट जैसे कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में भी बताया था, हमारे पास इनफैक्ट ये कह सकता हूँ कि पहला या दूसरा लीटर है American cocker spaniel पपीज़ का। इन फ्यूचर हमारे पास इंग्लिश cocker spaniel हमने अपने गुरजीत जी जो अपने मोरिंडा में है वहाँ पे हमने स्टार्ट किया है। तो हमारी एक फ़ीमेल जो है वो ऑलरेडी क्रॉस्ड है। तो जिस किसी हमारे दोस्त को इंग्लिश cocker spaniel की ज़रूरत हो वो हमें प्री बुकिंग कर सकता है आज से तकरीबन एक महीने बाद। एक महीने बाद हमें ऑलमोस्ट क्लियर हो जाएगा कि हाँ भी हमारी फ़ीमेल जो है वो कंसीव्ड है कि नहीं है। तो pre booking is open after thirty days. तो जिस किसी हमारे दोस्त को इंग्लिश cocker spaniels की ज़रूरत हो वो प्री बुक कर सकता है। प्राइस जो है अभी मैं डिस्क्लोज़ नहीं करूँगा, तो रीज़नेबल प्राइस होगा, don't worry. They are not American cocker spaniels, English cocker spaniels हैं, बहुत ही अच्छी ब्रीड है। तो हमारे पास जो एक हम रिसेंटली हमने जो डॉग तैयार किया है जिससे उसकी मीटिंग हुई है वो मैं आपको शेयर करता हूँ उसकी फ़ोटोग्राफ। बहुत ही अच्छी क्वालिटी का ये हमने इंग्लिश cocker spaniel जो है हमने रेडी किया है। तो इसकी फ़र्स्ट मीटिंग जो है ये हो गई है। तो जिस किसी मेरे दोस्त को इंग्लिश cocker spaniels की ज़रूरत हो वो हमें कांटेक्ट करें। बहुत ही अच्छी ब्रीड है। इस ब्रीड के बारे में मैं आपको आपको थोड़ा सा डिटेल में बताना चाहूँगा कि बिल्कुल भी अग्रेसिव नहीं है। स्टार्टिंग में कई बार क्या होता है कि पपी के दांत निकल रहे हैं तो कई बार लोगों को लगता है कि यार ये तो हमें काट रहा है या इसका बिहेवियर कुछ कह लो कि अग्रेसिव है। नहीं, दांत निकल रहे होते हैं तो सारे ही ब्रीड जो हैं वो अलग से बिहेव करते हैं, चप्पलों को काटना शुरू कर देते हैं, लकड़ी को काटना शुरू कर देते हैं। तो ये सब चीज़ें होती हैं, उनमें बहुत सारी चीज़ें अलग अलग हैं। डीवॉर्मिंग नहीं हुई या वैक्सीनेशन टाइम पे नहीं हुई या राइट टाइम पे डीवॉर्मिंग नहीं हुई, डीवॉर्मिंग का जो शेड्यूल है, नेक्स्ट अभी जो किया है, नेक्स्ट कब होनी है वो लेट होगी, उन सब के कारण ये छोटी छोटी प्रॉब्लम्स आती हैं। Cocker spaniel is the one of the coolest breed, ठीक है जी, बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही काम रहते हैं और दिखने में बहुत अच्छे होते हैं। कान इनके लंबे लंबे होते हैं और दे आर वेरी ब्यूटीफुल. हमारे पास सिर्फ और सिर्फ गोल्डन कलर में ही होते हैं। कभी कहीं गलती से कोई एक आध ब्लैक कलर में आ गया, जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में डाला था कि हमारे पास एक ब्लैक कलर का आ गया है बच्चा, तो बहुत कम होता है। हमारे पास मोस्टली गोल्डन ही होते हैं। एक सवाल जो है मेरे पास हर बार कस्टमर करता है कि ये गोल्डन, पूरा गोल्डन चाहिए जी, हमें पूरा कॉपर कलर चाहिए। तो कॉपर कलर के हमारे पास नहीं होते, होते भी बहुत कम है, बहुत रेयर होते हैं वो। गोल्डन कलर होता है, गोल्डन कलर कई बार हल्का सा लाइट होता है, कई बार हल्का सा डार्क होता है। दो बार तीन बार कोट चेंज होता है, पपी कोट निकलता है, उसके बाद जाके एक्चुअली में कोट आता है कि हाँ भी ये कलर है। तो वो बनने में टाइम लगता है, यू हैव टू वेट. छोटा बच्चा है वो कई बार वाइटिश सा भी होता है, सो चिंता ना कीजिए कलर के। मैं तो यही कहूँगा कि कलर के पीछे मत जाइए, गोल्डन कलर है, ये गोल्डन ही बनना है। They are golden cocker spaniels. तो cocker spaniel हमें सेल करते हुए, जैसे कि सभी को पता ही है कि सरहिंद के पास जो मिस्टर गुरजीत सिंह हमारे दूसरे जो हैं, वो भी, उनका नाम भी गुरजीत है, जिनसे हमारे पास ऑलरेडी cocker spaniels आते हैं हमेशा ही। मैं आपके साथ कुछ ये फोटोग्राफ्स शेयर करता हूँ जो उन्हीं की breeding के बच्चे हमने सेल किए हैं और वो कैसे बने। तो दोस्तों ये cocker spaniels आपको कैसे लगे हमें कमेंट करके, लाइक करके, शेयर करके ज़रूर बताइएगा। जिस किसी मेरे दोस्त को जो सोच रहे हैं कि हाँ भी हमें cocker spaniel लेने का हमारा प्लान है, एक बार अमेरिकन कैनल क्लब की वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे जाके देखिए ब्रीड का इन्फॉर्मेशन कि हाँ भी कैसा बिहेवियर है, कैसा है सब कुछ पढ़िए। मैं भी वहाँ से पढ़ के ही आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ। एक ही मेरे हिसाब से जो वेबसाइट है वो जेन्युइन है, जिसके ऊपर प्रॉपर इन्फॉर्मेशन है, तो आप भी उसके ऊपर जाइए, देखिए, पढ़िए और प्लान कीजिए। जो लोग cocker spaniels लेने का सोच रहे हैं, बहुत ही अच्छी ब्रीड है। हेयरी डॉग है, इसके कानों के ऊपर हेयर होता है, बॉडी के ऊपर हेयर होता है, साइडों पे, पीठ के जो ऊपर वाला है वहाँ पे हेयर कम होते हैं, तो टांगों के ऊपर बहुत ज़्यादा हेयर्स होते हैं। बहुत अच्छी ब्रीड है। हेयर फॉल जो है उसको कंट्रोल किया जा सकता है, आज की डेट में इतना मुश्किल नहीं है। तो बेधड़क होके, निश्चिंत होके cocker spaniel लीजिए। ये वीडियो, ये cocker spaniels हमारे आपको कैसे लगे हमें ज़रूर बताइएगा। नए यूज़र जो हैं, जो फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद।